Just give me a second, just before starting, आप लोग जब घर से निकलो प्लीज़ क्यू फोरम चेक करके आना, बिकॉज आज तो मुझे पता ही था ऐसा होगा, so I kept my class. But अगर ऐसा हो किसी दिन कुछ भी अनवांटेड इवेंट हो जाए एंड क्लास कैंसिल करना पड़े, तो आप लोग देख के निकलना घर से जब भी, क्योंकि हम लोग ऑब्वियसली दो घंटे के ड्यूरेशन, अगर कुछ ऐसा होता है तो दो घंटे के ड्यूरेशन में हम कैंसिल करेंगे। वन आवर के ड्यूरेशन में अगर कभी कैंसिल करना पड़े तो वो आपको फिर हम कॉल करेंगे इंडिविजुअली या हम लोग व्हाट्सएप करेंगे, बट अदरवाइज हम लोग क्यू फोरम पे डाल देंगे। आप लोगों को जब भी आप लोग निकलो आप लोग उसको पिन कर लो, बुकमार्क ऐड कर लो क्यू फोरम को, तो जब भी निकलो जस्ट मेक श्योर फ़ोन खोलना है, एक सेकेंड लगेगा, टाइम टेबल देख लो। जो पूरा आप लोग का आता है ना पेपर टाइम टेबल, उस पूरे लिंक को बुकमार्क कर लो, ठीक है। एक सेकंड का काम है, खोल के चेक करना है खाली। ऑलराइट, चलो नो वरीज। ऑनलाइन स्टूडेंट्स के लिए it is fine, they are doing it from home, but आप लोग जो आते हो दूर से, it's for only you guys कि आप लोग को थोड़ा इशू हो सकता है। कल आ, हम लोग कुछ कर रहे थे तो कल वाला चीज़ क्लियर है। कल हमने वो जो डेरिवेशन किया था, मैंने बोला था कि वे स्क्यूनेस नहीं, कौन सा डेरिवेशन मैंने बोला था कि खुद से करना, स्क्यूनेस वाला, हम्म स्क्यूनेस वाला नहीं, स्टैंडर्ड डिविएशन वाला। मैंने बोला था कि variance of A x plus B, ये वाला शायद बोला था मैंने, is equal to A square into variance of X. ये वाला हुआ आप लोगों से प्रूव? तुमको आता है ये सब? तुम एक काम करो, तुम आ, तुम लैपटॉप लाए हो, फ़ोन है, फ़ोन पे कौशल को जाओ, कौशल को बोलो कि मेरा शुरू का Classes आप खोल दो, तो फ़ोन पे वो आपका यूट्यूब पे डाला हुआ है। हाँ वो स्टार्ट कर लो, वही सेम है, वही मेरा है, यूट्यूब पे ही है वो। जाके उधर बैठ जाओ या पीछे बैठ जाओ, ठीक है। ईयरफोन्स है? ठीक है, कोई बात नहीं, तुम लाउड स्पीकर पे उधर जाके कर लो, ठीक है, उस रूम में। क्लियर? अब से देखो समझ में आ गया, Q forum is very important, आप लोग को देख के आना है। सी पहले हम लोग का व्हाट्सएप ग्रुप था, उसमें कम्युनिकेट करते थे, still there were some student जो व्हाट्सएप भी नहीं देखते थे, वो आ जाते थे, ऐसा अगर कभी कोई सिचुएशन हुआ तो। बट आप लोगों को अब हैबिट बनाना है कि एक सेकंड लगेगा, क्यू फोरम खाली खोल के देखना है और कुछ नहीं है घर से निकलने से पहले, दैट्स इट। जाओ पढ़ लो, तुम जाएगा नहीं, पढ़ेगा यहाँ बैठ के, ठीक है। ये बताओ कैसे करेंगे? हम्म can we use the approach which we use for calculating variance? हम लोग वेरिएंस कैसे निकालते हैं? एक्सपेक्टेशन ऑफ, ये I am starting from L H S, Expectation of x square minus expectation square of, ये होता है। देखो इन लोग चैट बॉक्स में भी यही बात करें। गाइस प्लीज मेक श्योर कि आप लोग क्यू फोरम देख लो, क्योंकि हो सकता है sir is not well, that is why मैं, मुझे लग रहा था कि आप लोग क्लास टाइमिंग में गड़बड़ करोगे, that is why kept a class now, otherwise my class was suppose to happen at 12:30 only, but sir is not well so I took up the class, क्योंकि मुझे पता था कुछ स्टूडेंट्स तो आ ही जाते हैं। ठीक है, अब से क्यू फोरम सब लोग चेक करोगे तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, एक्स की जगह ये पूरा चीज़ डालेंगे, करो सॉल्व खुद से। This is same as writing like this, expectation ax plus b का होल स्क्वायर। तो अब ये अंदर में आप लोग सिंपली खोल दो, a square x square plus two a x two b x, small x होगा एक्चुअली। मैं, मेरा हैबिट ऐसे है, मैं small x and capital X वैसे लिखती हूँ, but you all need to keep this in mind. Plus b square minus, अच्छा ये जब खोलोगे तो क्या हो जाएगा अंदर, बोलो, ये जब खोलोगे तब क्या होगा, ये वाला, ठीक है, चलो करो इसको सॉल्व करते जाओ। अब <clears throat> अब ये देखो ये पूरा अंदर एक्सपेक्टेशन के है, तो ए स्क्वायर बाहर आ गया, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर, ऐसे ही करते हैं ना, ये हमने सीखा है जनरल रूल। प्लस क्या होगा, two a b expectation of x, very good, plus b square minus, अब देखो a plus b whole square के जैसे इसको भी खोल देंगे, ठीक है, तो ए स्क्वायर ये होगा माइनस, बाहर एक्चुअली माइनस है, टू ए बी, ठीक है, माइनस बी स्क्वायर, तो क्या होगा, और कुछ कट रहा है, ये भी कट गया, इन दोनों में क्या ए स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं? ब्रैकेट में आएगा expectation, sorry, x square minus expectation square of x, and bracket में जो चीज लिखा हुआ है वो क्या है? Hence proved. ठीक है, नेक्स्ट करें। अगर पॉपुलेशन ये हमने, अच्छा कर लो, कॉपी कर लो। अब देखो जैसे हम लोगों ने मीन किया, वेरिएंस करा, वैसे हम लोगों ने याद है हम, अ, मोमेंट किया था, M one M two. Moments क्या होते हैं? क्या लिखा था मैंने? Moments, central moment, moments याद आया? क्या था मोमेंट्स? हम्म, बोलो, याद है? Third order moment, second order moment, fourth order moment. So this is the third order moment. Kth order moment में हम लोग क्या लिख रहे थे? One by n summation for all x raise to the power k, kth order moment. First order moment क्या होता है? This is nothing but the mean. Yes, तो सेम चीज अगेन अगर हम लोग को पॉपुलेशन के लिए करना हो जहाँ पे हमें दिया हुआ होगा तो हम लोग कैसे, अ, प्रोबेबिलिटीज दिया हुआ होगा तो हम लोग केथ ऑर्डर मोमेंट कैसे निकालेंगे? It's basically writing like this, which is nothing but summation x to the power k probability of x equals x. It's the same thing जो आप ये कर रहे हो और जो आप ये कर रहे हो, it's the same thing. यहाँ हम लोग क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग को मैं नंबर्स दे दूँ लाइक दिस, 1 2, ऐसे। तो आप लोग इसका सेकेंड ऑर्डर मोमेंट कैसे निकालोगे? One square by one two three four five six seven, one square by seven plus again one square by seven plus one square by seven, two square by seven, ऐसे करके निकालोगे, which is same as saying one square by seven into three, two square by seven into two, three square by seven into, तो वो जो three by seven, two by seven, two by seven आ रहा है, that's nothing but the probability. So it's same as writing this. जो हमने मीन के लिए किया, जो हमने वेरिएंस के लिए किया, same thing. Yes, understood, clear है, ऑल क्लियर? ठीक है, तो ये कॉपी कर लो ये वाला फॉर्मूला, ये है आपका, लिख लेना Kth order moment, Kth order moment. ठीक है, Central Moment क्या होता है? क्या कॉपी, ये सब सब जो मैं लिखती हूँ ना सभी कॉपी किया करो। Kth order central moment, do you all remember central moment हम ऐसे करते थे, one by n summation x minus x bar का whole square. This is second order central moment. जब आप x माइनस एक्स बार कर देते हो, that's kth order central moment. Clear? First order central moment क्या होगा? This answer will give you what? This part will give you zero ना। हम लोग ने किया था, नंबर्स दिए हुए हैं सबको, मीन से जब माइनस किया था और उसको ऐड करके डिवाइड बाय एन कर किया था तो ज़ीरो आ रहा था। तो first order central moment is always a ये हो, अच्छा ये ना अगर आप लोग को लिखना है यहाँ लिख लेना, this is equal to M K, M one, M two, these are all moments, kth order moments. But central moment जहाँ हम लोग माइनस मीन करते हैं उसको हम लोग एम वन एम टू नहीं बोलते, ठीक है, ये ध्यान रखना। उसको यूजली हम लोग ऐसे डिनोट करते हैं। अच्छा ये क्या है बताना, one by n summation This is skewness only, this is skewness. और skewness के लिए मैंने कल लिखाया था म्यू थ्री, तो म्यू के is one by, मतलब अगर हम ऐसे लिखें, now let's write it in terms of probability, मतलब आप क्या बोलना चाह रहे हो, आप किसका एक्सपेक्टेशन निकाल रहे हो? हाँ, आप किसका एक्सपेक्टेशन निकाल रहे हो? इसका x माइनस एक्स बार के जगह अब हम लोग म्यू लिखेंगे, है ना, क्योंकि आप पॉपुलेशन पे डील कर रहे हो। सो इस पूरे का to the power k which is equal to summation x minus x bar, नहीं म्यू होगा, mu for all x. Is this clear, making sense? Copy कर लो। Second order, second order central moment क्या होगा? सेकेंड ऑर्डर Central Moment क्या होगा? ये क्या है? सेकेंड ऑर्डर Central Moment क्या है? वेरिएंस है ना। Second order Central Moment is variance, third order Central Moment is skewness, first order Central Moment is first moment, first order moment only, first order moment is first order moment, not central moment. First order moment is mean. First order moment is mean. Got it? Understood all of you? Any doubt? Clear है? अब नेक्स्ट हम लोग करेंगे हेडिंग देना कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस, अरे हाँ कंटिन्यूअस, आप लोग पूरा लिखोगे continuous random variable.
Continuous random variable. देखो स्टैट्स ऐसा चीज़ है ना कि रिवाइज नहीं करोगे तो भूल जाओगे। आप मैथमेटिक्स बहुत जल्दी नहीं भूलते हो, plus minus, integration, differentiation, basic वाला, but stats is something which you tend to forget, so you need to revise. अभी आप लोग को आज का दिन मिल रहा है, कल का पूरा दिन, कल छुट्टी है, कल क्लास नहीं है, तो आप लोग रिवाइज कर लेना। Just go through my notes. And अगर आप लोगों ने नोट्स अच्छे से नहीं मेंटेन किया, ये वाला अपलोडेड है क्यू फोरम पे, so just go through these, all right, ठीक है। एंड कोई डाउट है मंडे पहले डाउट ले लेंगे। मंडे आई थिंक मेरा क्लास नहीं होगा आप लोगों के साथ, आई हैव CS2, तो जब भी नेक्स्ट क्लास होगा मेरा, ठीक है, I can take your doubts and then we'll move solve a few sums. Continuous random variable है हम लोग का एक टॉपिक जो बच रहा है। उसके बाद for all the CM1 students आप लोग का एक और क्लास होगा and then over, and then we'll continue with the CS1 and ASET students, ठीक है। चलो ऑल राइट, तो अभी इसके बाद कंटिन्यूअस, अच्छा कंटिन्यूअस वेरिएबल्स क्या होते हैं? First of all what is a random variable? Any number और any value, anything which can vary, it can take multiple values is a random variable, है ना, ये हमने प-, हमें पता है। Now when you say a continuous random variable, it basically means कि वो कोई भी वैल्यू ले सकता है within a range. So for example I tell you, मेरे यहाँ पे, आ, प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं रेंजिंग फ्रॉम 200 टू 1000। इसका क्या मतलब है? It can be of any value, it can be 201, it can be two point two hundred and one point five, it can be any value. Yes or no? It can be of any value. So this is what? This is nothing. For example, claim amount. जब आप क्लेम करते हो तो आपका एक अमाउंट का क्लेम आप करते हो ना, तो वो जो अमाउंट है can be any number. So all these are what? Continuous, मतलब खाली इंटीजर वैल्यूज नहीं ले रहा है, it can take any set of values जिसको हम बोलते हैं within a range. That range can sometimes be represented like this. इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है? जीरो या जीरो से सब ऊपर के नंबर्स। खाली ऐसे लिखने का मतलब है जीरो के 0.1 भी एक्सेप्टेबल है, ठीक है। When you write something like this, all the numbers between 0 and 1. So this is how you represent continuous random variable. It is not taking only a set of values. Now when I say 0 and 1, how many numbers are there between 0 and 1? बहुत मतलब कितने बहुत?
It's infinite, it's ऐसे इनफाइनाइट उल्टा एट डिनोट करते हैं। It's infinite numbers between two numbers. If I say 0.1 से 0.2, इसके बीच में भी इनफाइनाइट नंबर्स हैं। यस और नो? इनफाइनाइट नंबर्स हैं, जिसको कभी-कभी अनडिफाइंड भी बोला जाता है क्योंकि आप उसको डिफाइन नहीं कर पा रहे हो। इनफाइनाइट नंबर्स हैं। तो क्या इसका जो हम लोग probability डिस्ट्रीब्यूशन बना रहे थे 1 2 3 4 5, देन उसका प्रोबेबिलिटीज लिख रहे थे, is it possible in this case? It's not possible. How many numbers will you sit and write? Even your Excel cannot do that, even your R programming cannot do that, even your no other software can do that कि मेरे को 0.1 से 0.2 नंबर्स लग-, निकाल के देगा। कोई नहीं निकाल सकता, कोई सॉफ्टवेयर नहीं निकाल सकता, ठीक है। तो इसीलिए इसका रिप्रेजेंटेशन थोड़ा डिफरेंट होता है than what we have done earlier. तो लेट्स से सपोज, अच्छा एक चीज़ मैं खोल नहीं रही हूँ वो वाला document, but do you guys remember हमने एक चीज़ करा था जहाँ हमने फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी डेंसिटी फिर निकाला था, अनइक्वल गैप्स थे। डू यू ऑल रिमेंबर ऐसा कुछ था? अ, 0 से 500 डॉट डॉट डॉट, 500 से 1000, 1000 से 1500, एंड लास्ट वाला मेरा ऐसा था 2000 से ऐसा था 5000 या 4000, whatever, I don't exactly remember. ये वाला था, अनइक्वल विड्थ्स आ रहे थे। So when we were making the graph for it, हमने ऐसा कुछ बनाया था। फॉर एग्जाम्पल यहाँ आप क्लेम अमाउंट लिख रहे हो एक्स, तो 0 से 500, 500 से 1000, एंड जो लास्ट वाला था वो बहुत बड़ा ऐसा आ रहा था 2000 से 4000 या 5000 तक वाला। एंड यहाँ आप लिख रहे थे फ्रीक्वेंसी कितने, सपोज ये इतने 4-5 क्लेम्स आए, इतने 4 क्लेम्स आए, 3 क्लेम्स आए, ऐसे करके आप बना रहे थे। हाँ याद है? हम्म, फिर हमने बोला कि आप बोल रहे हो this area represents the entire frequency, but obviously इसका जो एरिया देख के क्या लग रहा है कि इसका हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है, या इसका इतना बड़ा एरिया है तो बहुत ही अजीब हो रहा है क्योंकि अनइक्वल विथ है। तो हमने क्या निकाला था, if you all remember, frequency density which was equal to, सुन लो कोई नहीं आंसर करेगा, वो आंसर करेगा खाली, उसको याद नहीं है बट तुम्हें याद आ जाएगा, तुमने क्लास अटेंड किया था ना, याद आ जाएगा। ये पूरा ये समझ में आ रहा है क्या कर रहे हैं? दीज आर ऑल व्हाट, यहाँ तक इट्स इक्वल, ये वाला इट्स यहाँ से इट्स अनइक्वल, ठीक है। थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड से टू थाउजेंड, ये इक्वल है, खाली ये वाला अनइक्वल है। नाउ एंड यहाँ फ्रीक्वेंसीज डाल रहे हो सबके। अब मैं अब मैं बोल रही हूँ ये वाला जो एरिया है, लेट दिस एरिया, एरिया कैसे निकालते हैं रेक्टेंगुलर का? Length length into breadth, let's suppose हम लोग बोलते हैं height into width, usually that is the term we use. तो अब यहाँ पे ये हाइट इनटू विड्थ मैं बोल रही हूँ इज द एंटायर probability. अब क्योंकि ये देख के एक बार ऐसा लगेगा कि ये वाला जो बॉक्स है उसका सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, बट ऐसा है नहीं, स्प्रेड आउट है क्योंकि उसका अनइक्वल विड्थ है। तो हम लोग एक दूसरा मेट्रिक निकालेंगे, फ्रीक्वेंसी डेंसिटी, जो हम लोग प्लॉट करेंगे on the Y axis, and उसका कैलकुलेशन कैसे होगा, दिस एरिया, दिस मतलब मेरे को ये हाइट निकालना है, हाइट मेरे को क्या क्या पता है सुनना, मेरे को ये फ्रीक्वेंसी पता है, मेरे को ये विड्थ पता है, ठीक है। तो now the area is basically what, this into this ना, height into width, yes और नो, हाइट इनटू विड्थ। और आपको निकालना क्या है, फ्रीक्वेंसी। तो कैसे निकालोगे बताओ, किसी को याद है ये? हम्म, सुना नहीं, रुक जाओ। When I am saying that on this y axis, ये आपका फ्रीक्वेंसी इधर लिख देती हूँ मैं वापस, on the y axis I am I am having currently frequency, यहाँ पे I am currently having the width. अब जो नया प्लॉट बनेगा वहां पे मैं इक्वल विड्थ चाहती हूँ, मतलब मैं ऐसा चाहती हूँ, ये हो गया आपके x, ये हो गया आपका फ्रीक्वेंसी डेंसिटी। अब इस केस में विड्थ आपका इतना ही बनेगा, जो विड्थ है ये इतना ही है, ये आपका विड्थ इतना ही है। This is representing the entire area, is representing what? The probability या फिर द फ्रीक्वेंसी. तो frequency density multiplied with represents what?
या फिर probability whatever हम लोग जैसे भी डील करें। So this is basically equal to what? Frequency density is frequency divided by width. तो अब ये जो बनेगा वो कैसे बनेगा? फ्रीक्वेंसी मतलब 5 divided by 500, 3 divided by 4 divided by, that's how you calculate this. Got it? Frequency density वाला कॉन्सेप्ट क्लियर है? सिमिलरली ध्यान से सुनना, जब आपने प्रोबेबिलिटीज किया था, जब हमने डिस्क्रीट Random Variable किया था, तो वहाँ हम क्या कर रहे थे? प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बना रहे थे। एक second, these classes are there on, uh, AIQ forum, important links में जाओगे उधर हैं सारे Classes अभी के लिए। So what I am trying to say is, जब हम लोगों ने लास्ट क्लास डिस्क्रीट करा था, हमने क्या बनाया था? प्रोबेबिलिटीज। 1 का probability ये है, 2 का probability है, ऐसे आपने ग्राफ बनाया था। बार चार्ट था, हिस्टोग्राम नहीं था, अलग-अलग बार्स थे विद गैप्स, ठीक है। नाउ यहाँ पे जैसे वो probability है, probability distribution table, वहाँ पे in case of discrete frequency है, यहाँ हम निकालते हैं frequency density because of this unequal gaps, ठीक है। यहाँ हम लोग निकालेंगे probability density, गॉट इट। वहाँ जैसे probability distribution function होता है डिस्क्रीट में, कंटिन्यूअस में probability density होता है। जैसे फ्रीक्वेंसी होता है आपके डिस्क्रीट में, फ्रीक्वेंसी डेंसिटी आ जाता है आपके कंटिन्यूअस में, वैसे यहाँ probability होता है टेबल, यहाँ पे हो जाता है probability density. So let's take a understanding of this कि इसको हम लोग कैसे करेंगे। So when I say probability density function, ठीक है, probability density function, अगर लेट्स से सपोज ये आपका फ्रीक्वेंसी डेंसिटी है, जहाँ हम बोल रहे हैं कि ये जो एरिया है रिप्रेजेंट्स व्हाट? फ्रीक्वेंसी। अगर मैं probability के टर्म्स में गिनूं कि ये probability density, तो एरिया रिप्रेजेंट्स द probability कि इसका इतना probability है। अब मुझे चाहिए, मुझे बताओ what is the probability of getting a claim of 4000, तो आप यहाँ से मे बी कुछ करके देखोगे, सो ऑब्वियसली आपको एक प्रॉपर आंसर मिलेगा कि ना ये है ऐसा कुछ इसका probability density, बट ये तो गलत है ना, ये पूरे रेंज के लिए है।
तो यहाँ पे ऐसा बार्स नहीं बनता, यहाँ एक कंटिन्यूअस लाइन बनता है, क्योंकि कंटिन्यूअस डेटा में आप डील कर रहे हो तो यहाँ एक कंटिन्यूअस लाइन बनता है। तो instead of making something like this we have something like this, ठीक है, we have something like this. इसको मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ यहाँ पे। So when I say probability density, जैसे हम, जैसे हम बोलते हैं probability x equal to x, ये क्या है? ये है probability of getting the value x in a random variable capital X, जो हम लोग कर रहे थे डिस्क्रीट के केस में। अब इस केस में आप लोग कंटिन्यूअस जब है और आप लोग को मैं बोलूँ निकालो probability x equal to x, तो वो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा कि एक सिंगल पॉइंट पे जब आपके पास रेंज है कि 2000 से 4000 का probability 0.2 है, तो 3000 का आप कैसे निकालोगे? डिफिकल्ट है निकालना। तो यहाँ हम लोग something we calculate known as probability, लिख लेना, this equals to probability density function. Probability पूरा फुल फॉर्म लिखो, डेंसिटी फंक्शन लिखो। Probability density function is a function that assigns, that assigns probability density to all the values that x can take, capital X, that capital X can take. वापस से probability density function, which is fx, is a function that assigns probability density to all the values that x, capital X can take. ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जब आप निकालते हो F 4000, यहाँ पे ना आप कैपिटल X लिख सकते हो जस्ट टू डिनोट कि ये Random Variable X का है, क्योंकि अगर दो से ज़्यादा Random Variables है, जैसे हमने CDF के लिए कैपिटल X मैंने समझाया था सिमिलरली, तो I am saying it gives you probability density. Probability density is not same as probability, just like frequency is not same as frequency density. So if I am saying that probability density is not same as probability, this value can be greater than 0. It's not a probability. It's not a probability. It can be greater than 0. Yes or no? Or when I am saying that your, um, मतलब, sorry, greater than one, 1 होगा, क्योंकि greater than 0 तो होता ही है, तो greater than 1 हो सकता है, यूजुअली नेगेटिव नहीं होता है, ग्रेटर देन 1 हो सकता है फ्रीक्वेंसी, क्योंकि क्या है ये probability density है, probability नहीं है, probability density है, it can be greater than 1। हमने क्या पढ़ा था, do you all remember? Probability x equal to x is always greater than equal to 0 and less than 1। और आपने क्या पता, पढ़ा था, summation probability x equal to x should be, ये दोनों आपने पढ़ा है। This two conditions only apply for probabilities, not probability density, because that's different. ठीक है, अब अगर हम लोग एक चीज समझें, जैसे मैंने ग्राफिकली आप लोगों को क्या समझाया, ये आपका x है, ठीक है, यहाँ आप फ्रीक्वेंसी डेंसिटी प्लॉट कर रहे थे, उसके बदले मान लो आप probability density प्लॉट कर रहे हो, तो वो इंस्टेड ऑफ बार्स, क्योंकि कंटिन्यूअस है, x का मैं बोल रही हूँ 0 से लेके पा-, 5 तक कोई भी वैल्यू ले सकता है, तो आप बार्स तो बना नहीं सकते, कैसे बनाओगे? तो you can make something like this, ठीक है, you make a line chart instead of bars bars bars, आप ग्रुप पे नहीं बांट सकते, you make a line chart. Understood? यहाँ आप क्या प्लॉट कर रहे हो? Frequency density. Tell me quickly, when यहाँ पे we had frequency density on the x y axis and on the x axis we had x values, तो ये each bar का area was representing what? Frequency, yes or no? Similarly, similarly when you have probability density on the, you have PDF, probability density on the y, तो इसके नीचे का क्या रिप्रेजेंट करेगा ये? एंड ये जो आप पूरे का ओवर द रेंज 0 से 5 आप पूरे का probability ऐड करोगे, it should add up to 1. Why? Because I am saying x can take any value between 0 and 1. तो 0 and 1 range का probabilities निकालोगे, so it should add up to, it should add up to 1. Got it? Understood? Clear है? So probability density function can take a value greater than 1, but it should not be negative. Negative नहीं होता है PDF, but yes, it can be greater than 1 because it is not a probability. It is not a, लिख लो, probability density function या फिर fx can take a value greater than 1 because it is not a probability.
ज़रूरी नहीं हमेशा ग्रेटर देन वन हो, but it can. But usually आप देखोगे हम ऐसे लिखते हैं greater than equal to zero. Now एक बार सुन लो, <clears throat> what is the difference between adding, summation and an integration? Integration is just like adding all the values. आप लोगों ने डेफिनेट इंटीग्रेशन किया है ए से बी तक? हाँ, कुछ भी वैल्यू लेके dx किया है आप लोगों ने? आप क्या करते हो? What is the meaning of integrating? You are adding all the values between A and B. That's what you're doing. Since there is no single value, there are indefinite in number, uh, unnumerable values. That is why we take integration. When it is only specific values, discrete, we do addition. यहाँ पे इस केस में जब आपके पास कंटिन्यूअस है जीरो से लेके फाइव तक, ठीक है, ये पूरा का अगर मुझे निकालना होगा फ्रीक्वेंसी डेंसिटी, uh, probability density, और उन सबको ऐड करेंगे तो हम बोल रहे हैं क्या आएगा, probability equal to area under the area under this line should add up to 1. So what I'm trying to say is adding all the frequency, uh, probability, sorry, densities should add up to 1. ठीक है, so it is same. देखो probability के केस में probability x equal to x greater than 0, but एक लिमिट है कि probability cannot be. यहाँ पे आप बोल रहे हो जस्ट ग्रेटर देन 0 आप लिख रहे हो, it can take a value greater than 1 as well. यहाँ आप लोग बोल रहे थे summation of all the probability should add up to, but यहाँ आप बोल रहे हो instead of using this summation we are using integration. Why? Because it's a continuous case that we are dealing with. Clear है? ये लिख लो पूरा।
ठीक है, अब एक एग्जाम्पल लेते हैं। For say I am saying that frequency density, sorry probability density function. Function जब भी बोल देते हैं, function is anything which is represented in terms of x, है ना, ठीक है, वो एक पर्टिकुलर वैल्यू नहीं लेगा। तो let's say suppose I am writing something like this, ये बताना इसका क्या मीनिंग होगा, इसका क्या मीनिंग हुआ? अगर x का रेंज 0 से 2 के बीच में है, any value of x between 0 and 2, उसका probability density function क्या होगा? 3 by eight x square. Otherwise for all the values of x, x 0 से छोटा या 2 से बड़ा will be a 0। मतलब इट्स नॉट पॉसिबल। अगर फ्रीक्वेंसी probability density 0 है, मतलब probability भी 0 होगा। तो अब अगर मैं बोलूँ निकालो एफ वन, तो आप लोग 1 डाल के निकाल सकते हो। यूजुअली हम नहीं निकालते for a single value, but अगर बोला जाए आप निकाल सकते हो। Now you can put this over here and you can calculate, right. Also जब मैं बोल रही हूँ only these values are possible, and मैंने बोला है frequency density we plot on, probability density we plot on the y axis, वो जो एरिया बनता है या जो वो जो पूरा बनता है उसके नीचे का पूरा should add up to 1 for all the values possible. So what I'm trying to say, x के कितने values possible है? 0 से 2 के बीच में all the values, for all the values का मतलब 0, 0.0001, 0.002, ऐसे जितने values possible है सबका आप fx add कर दोगे, it should add up to 1. That is what I'm trying to say, right? That is what this meant. ये वाला चीज, ये वाला है ना, यहाँ पे आपका था for all values of x. तो यहाँ पे क्या हम लोग ऐसे कर सकते हैं, um, 0 से 2 x के वैल्यूज कहाँ से कहाँ पॉसिबल है, f x d x should add up to 1. Let's prove it. कैसे सॉल्व करते हैं? डेफिनेट इंटीग्रल है तो 0 से प्लस सी आएगा क्या? डेफिनेट में नहीं आता है। आप थ्री, आप 3 बाहर ला सकते हो, 3 3 anyways cancel, 8 minus 0, 2 cube minus 0 क्या आ रहा है? Hence proved.
यस, ठीक है। अब एक सम और सॉल्व कर लो, जैसे हमने डिस्क्रीट केस में किया था। Find the value of k. हाँ, वो फोर है, वो वाई है। Find the value of k. Clear है? क्या आ रहा है के का answer? One by, very good. <clears throat> So integration zero से four F Y D Y लिखना है, यहाँ वेरिएबल वाई है, शुड एड अप टू वन। मैं सॉल्व नहीं कर रही हूँ। क्या होगा, क्या के वाई आप लिखोगे तो के बाहर आ गया, y square by two, zero से फोर, तो के एंड क्या आ रहा है के का? वन बाई एट। ठीक है। I hope all of you are able to solve this, very simple, बस सॉल्व फॉर वाई और क्या। अब अगर ये दिया हुआ है, can you all solve and get me probability y का वैल्यूज कहाँ से कहाँ पॉसिबल है? जीरो से four. So can you all find this?
ये y है, कैपिटल Y, probability लिखा है मैंने, फ्री डेंसिटी नहीं लिखा है। कर सकते हो। हम क्या बोल रहे हैं, जब आपको probability निकालना है, है ना, ओवर अ रेंज, एक सिंगल वैल्यू का probability बहुत सिंपल है निकालना, आप y के जगह पे यू कैन probability density आप डाल सकते हो, बट एक रेंज में आपको जब प्रोबेबिलिटीज निकालना होता है तो आप कैसे निकालते हो? आप इंटीग्रेट ही करते हो ना। जैसे हमने यहाँ इंटीग्रेट किया 0 से 4, हमने क्या किया, हमने यहाँ 0 से 4 इंटीग्रेट किया for all the values of x, you are integrating and you are saying all the probabilities are getting added up equals to 1, है ना। सिमिलरली यहाँ पे भी हमने क्या किया, 0 से 2 हमने इंटीग्रेट किया, क्योंकि 0 से 2 ही पॉसिबल है। तो जब आप इंटीग्रेट करते हो probability density को, आप ऐड कर रहे हो, that is basically equal to 1 for all the probability densities, which is this area under the curve. ये जो आपका x है, ये आपका probability density है, कुछ ऐसा है 0 से 2 के बीच में, तो इसके अंदर पूरा ऐड करके आपका 1 आ रहा है probability. Area under the curve is the probability, जैसे वहाँ फ्रीक्वेंसी था, यहाँ probability है, पूरे को ऐड करके 1 आ रहा है। That's what you are doing. Instead of adding plus plus plus, इतने सारे वैल्यूज है, वी आर इंटीग्रेटिंग. सिमिलरली यहाँ पे when it's over a range, अगर यही चीज़ डिस्क्रीट में होता तो इसको डिस्क्रीट में हम लोग ऐसे करते, क्योंकि खाली यही दोनों वैल्यूज पॉसिबल है 2 एंड 3, उसके बीच कुछ पॉसिबल नहीं है, इसको सॉल्व कर लेते। बट इस केस में ये पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे 2 है, 2.1 है, बहुत सारे हैं। जब बहुत सारे होते हैं तब भी आप इंटीग्रेट करते हो, और इंटीग्रेट कहाँ से कहाँ, 2 से 3। और probability निकालने के लिए हम लोग को probability density को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। और ये एफ एक्स ये वाला ही निकालो, ये वाला ही ले लो, 2 से 3 1 by eight y d y, solve करो क्या आएगा, 1 by eight y square by by two, 2 से 3 क्या होगा, हाँ फाइनल आंसर एक बार देख लो सब लोग, क्लियर है? <clears throat> Can you also solve for y है ये, y less than equal to 0.7. हम्म, हाँ सेम, या फिर दोनों करो सॉल्व। ठीक है, कहाँ से कहाँ वैल्यूज पॉसिबल थे y के? Y के वैल्यूज पॉसिबल थे 0 से 4 तक। तो अगर इसको सॉल्व करना है less than equal to 0.7, which is same as saying probability 0 less than equal to x, y less than equal to 0.7, 0 से 0.7 के बीच में ही आप निकालोगे। सो 0 से 0.7 को ही आपको एफ वाई आंसर बताओ। सिमिलरली यहाँ पे भी ज़ीरो पॉइंट, अ, टू पॉइंट एट से ग्रेटर, बट हम देख रहे हैं 4 से ज़्यादा बड़ा तो पॉसिबल है ही नहीं, तो 2.8 से 4।
फ्रैक्शन में दो मेरे को आंसर। तो फिर दो डेसिमल तक है तो ऐसे ही दे सकता है। हाँ फिर नहीं, तुम गलत निकाला है। अच्छा नहीं सॉरी, मैंने सेकेंड आंसर बोल दिया। फाइव बाई सिक्सटीन है क्या? एक बार डेसिमल्स में बोलो। हाँ यही है, हाँ इसका ही आंसर है, करेक्ट, एब्सोल्युटली करेक्ट। देख लो आप लोगों का आ रहा है कि नहीं, कोई चैट बॉक्स में इंटरैक्ट भी नहीं करता है। अब एक बहुत इंटरेस्टिंग, हाँ कर सकते हैं, ये बोल रही है कि मैंने किया one minus probability y less than equal to या लेस देन 2.8, वैसे भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, एक ही बात है, इंटीग्रेशन वहाँ पे भी सॉल्व करना पड़ेगा। इतना बात मत करो तुम लोग। अब ये कहाँ से कहाँ होगा, 3 से इक्वल टू 3 लिखा है मैंने, आइडियली यही होना चाहिए, आइडियली यही होना चाहिए। आप इक्वल टू 3 निकालोगे कैसे बिना, you can not, you can never in your dreams also say that this is equal to this, ऐसे काट दो लिख के। You can not say that probability is equal to free, uh, probability density, इसको बड़ा से काट देना एकदम, नहीं बोल सकते, है ना। आप कैसे बोल सकते हो? आप जब वाई एक्सिस में probability density प्लॉट करो, आप बोल रहे हो उसके नीचे जितने वैल्यूज हैं adding up to 1, you guys know ये वाला जो, uh, probability density and probability वाला जो चक्कर है, ये जो कंफ्यूजन है मैंने देखा है स्टूडेंट्स को एंड तक होता है। When I am saying and मतलब पेपर्स इन CM2, क्योंकि CM2 में हम इसका बहुत यूज करते हैं इन Excel. वहाँ मैंने देखा है probability density एंड probability को स्टूडेंट्स एक ही बोलते हैं कुछ कुछ, क्योंकि ये लॉजिक कभी इतने अच्छे से कराया ही नहीं गया हम लोगों को। So now you guys know this, probability and probability density are two different things, just like frequency and frequency density are two different things. Yes, ये जीरो ही होगा। सेम आप लोग कोई भी नंबर के लिए निकाल लो।
सबका जीरो होगा। इससे क्या पता चलता है कि in a continuous form, when you have a continuous random variable and you need to find a probability for a single number, it will always be a, can you tell me intuitively समझते हैं, ध्यान देना। मैं बोल रही हूँ ऑल द वैल्यूज, मैं बोल रही हूँ all the values are possible between 0 and 4. Indefinite मतलब आप समझो इनफाइनाइट वैल्यूज हैं, ठीक है, उसमें से कोई एक वैल्यू होने का probability बताओ। जब आपके पास इनफाइनाइट वैल्यूज हैं उसमें से कोई एक वैल्यू होने का probability बताओ। How do you calculate probability? Number of times A is possible by total by n, total number of outcomes. यहाँ टोटल आउटकम्स क्या है? Anything divided by infinite will give you 0. 1 by infinite is 0. Got it? आप बोल रहे हो, ये मैथमेटिकली मैंने बोला है, बट लॉजिकली अगर हम बोल रहे हैं कि 0 से 4 के बीच में इनफाइनाइट नंबर्स है, उसमें से एक वैल्यू 3 का probability बताओ। It's close, it's 0 only, not possible. Infinite में एक वैल्यू होने का probability, समझ रहे हो? Getting the point? For example I ask कि मेरा हाइट क्या है, 154 सेंटीमीटर फॉर एग्जाम्पल मैंने ऐसे लिखा। अब आप लोग बोलोगे नहीं 154, uh, 154.86, 154.856, 154.855, तो इट कैन गो कहीं तक भी ना, अनलिमिटेड आप जा सकते हो ऐसे कर करके। तो उसमें से आप एक नंबर का probability अगर निकालने बैठोगे 0। सो हमेशा याद रखना, in a continuous case, continuous random variable, probability at a single number does not exist. So can I say कि अगर सिंगल नंबर पे probability does not exist, can I say this that probability of writing x greater than 2.8 is similar to writing probability x greater than 2.8? आप greater than लिखो या greater than equal to लिखो, will be same. आप 2.8 include करो या नहीं करो, will be same. क्योंकि एक सिंगल खाली 2.8 आप डाल रहे हो तो उसका तो एनीवेज probability 0 है। तो ये दोनों इंटरचेंजेबली हम लिख सकते हैं in a continuous distribution. But हाँ लेंगे लेंगे, क्योंकि हाँ लेंगे लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेंगे। Getting the point, yes और नो? आप इसमें वन माइनस करके कर देना अगर आपको इतना ही लग रहा है, आप ऐसे कर दो, but it's the same. So इस केस में, कंटिन्यूअस के केस में probability at a single point is always a zero and something can be used interchangeably. But इसमें कैच है, वो मैं बताऊंगी जब हम लोग CDF करेंगे। यहाँ तक क्लियर? एनी डाउट? देख लो, ऑल क्लियर? इसको लिख लो। Let's take a five minutes break. अभी फोर्टी वन हो रहा है, जस्ट फाइव मिनट्स, ज़्यादा कुछ नहीं। फोर्टी फाइव पे वील स्टार्ट।